नमस्कार मैं हूं आशिश वर आप देख रहे हैं जन सार्थी इस वक्त हम लोग मौजूद है जनतर मंतर पर जहां हजारों की संख्या में जो महिला आके यहां पर धन्ना पर दश्चन करिया आप देख सकते हैं यहां पर उनका मुख्य मांग जो है वह नारी शक्ति वंदन अ की मांगे हैं जो हमें कभी नहीं मिलने हैं और तो को हमीशा मर्दों से कमी रखा गया है ऐसा क्यूं विवार करते और तो के साथ मुझे समझनी आता ना हम फिजिकली वीग हैं हम लोग फिजिकली आगर आप लोग समझते हैं जब एक और बच्चे को पैदा कर सकती है तो व हम लोग इतने कोशिश कर रहे हैं सब कुछ हमारी आवाज उन तक पहुशनी चाहिए मीडिया की धूरू हम लोग प्रोटेस कर रहे हैं लोगों को हमारी बात सुननी चाहिए और हमारा अधिकार लेकर रहेंगे चाहिए कुछ भी हो जाए रेप की तो चोड़िये आज कल ब काश्मीर से वो लोग सुरू कर सकते हैं तो उनको शुरू करना चाहिए और यहां भी जितनी महिला है दिख रही है जो ग्राउंड वर्क पर काम कर रही है ऐसी महिलाओं को अभी 24 के उसमें भी आगे लाना चाहिए जी हमें तो नहीं लग रहा है कि हमें साब बादे करती है ब हम यह कहना चाहेंगे कि अब जब 이ह विल्या ही गया है तो बस जल्दी से जल्दी लागू हो और सस्ट महिलाओं आगे बढ़ सकें सिर्कक्त कीर्भाव से किसी के परिवार से ही महिलाओं आगे नबढ़吧 जो संशक्त हैं जो और आगे बढ़ सके परिशानियों को कहीं न कहीं खोदी अपने आप उपने उपर जेल चुकी हैं समझती हैं उनकी जड़ों को तो वो जड़ से इन चीज़ों को कुछ न कुछ कहीं न कहीं हैं तक बहुत जादा प्रभावशाल तरीके से कम कर पाएंगे देखे पहली बात तो है हम हभारी हैं नरेंदर मोदी जी के उन्होंने ये काम किया अब उन से हमारी तीन गुजारिश है कि कश्मीर में डी लिमिटेशन हो चुका है तो वहां दे दे इंबीजिटली 2024 कश्मीर शुड बी दे फर्स टेट इंप्लिमेंट दूसरी चीज प्रशिक्षन कि औरतों को तैयारी करें उसके लिए बहनाईयां गुजुरात से प्रशिक्षन देना चाहिए जैसे आपने देखा भी आध्या शक्ति और तीसरी चीज पार्टियों को निर्देश हो कि सम पार्टिया रेडी करें औरतों को जैसा कि आपने देखा और सुना ये थी महिलाओं की बाते जिनका साफ तोर पर ये कहना था कि हमें तो उटना है ये सरकार ये जरूर लागू होना चाहिए ये नियम हम प्रधान मंत्री मोधी तक जाएंगे एक फाइल लेकर इन्होंने वो लागू हो ऐसी अन्य खब रोक ले आप देखते रही है जन साथ तेवाट डिल्ली से आशीश की रिपोर्ट